अगर तो आप सीखने में दूचस्पी रखते हैं तो यकिन आए तो ये में को सच्छे नाथ सीजार नहीं सर Hagrid is schobs to answer जब opinion वाली बात आजते हैं यह आपके AYपके उपर है आपके उपर है कि जब आपकी राय अपनी कायम करने लगेंगे यह जवाब देने लगेंगे तो आप किसी के ज़्यादा साइड ले ले, किसी के कम साइड ले ले, सिर्फ एक ही साइड को लेकर चल पड़े, ये आपके उपर है, उसमें कुछ जरूरी नहीं है, कि आपने उसको एक्सेक्ट पैक्शन ने, उसके मताबिक उसको देना है, उसके बार, you can address both part of the question equally, और focus mainly on one side depending on your point of view, आपका point of view, जिस तरह मैंने पहले आप से अर्स किया, कि अगर मिसाल के तरुपर एक के हिस्से में, आपने 3 points दिये हैं, और दूसरे के हिस्से में bhi 3 points दे दिये, तो कोई बात म May, एक के हिस्से में 3 दे और दूसरे के हिस्से में 2 दे दिये, तो भी कोई बात değildi, ए इसके बाद देखिये, यह देखिये, यह क्या लिखाव है, computer have, computers have made it possible for people to work from home instead of working in offices. Every day. This should be encouraged and is good for both workers and employers. To what extent do you agree or disagree? अब इसको पढ़कर भी हमें नाद हो जाते हैं, यह कौन सी थाइप है? यह कौन सी थाइप है? It's an opinion essay with agreement or disagreement. है, यह opinion ऐसे, लेकि यह तलब क्या कर रहा है, मांग क्या रहा है आप से? Agreement or disagreement. आगे देखिये, अब agreement to disagreement में हम क्या देखते हैं? Agree fully, mainly, partly or not at all. आप fully भी agree कर सकते हैं, mainly agree कर सकते हैं, और partly agree कर सकते हैं, और बिलकल भी agree ना करें, आप यह भी कर सकते हैं. इसी तरह से, state explicitly, clear, आपने बता देना है. At the beginning and then again at the end of your essay, कि यह आपने इसको पूरा, शुरू में भी राखर में बता देना है. Convince the reader that your opinion is right. कोशिश करें, कि आप अपने reader को convince कर रहे हैं, कि आपकी opinion right है. Force करने और convince करने में फर्क है. आप उसे force नहीं करना, बलको उसे क्या करना है? Convince करना है, कि आपकी राए में और उसकी राए में क्या है? उसके बाद अब ज़र आ जाते है, format की तरफ. यह format of the opinion asset. इसमें आप क्या करते हैं? introduction है, paragraph है, one or two, और even four, five, six, इतने आप paragraph दरम्यान में डालना चाहें. introduction में paraphrase the question, your own words. आपको इसकी practice करवाई भी गई है. आपने करना क्या होता है? कि जो आपको वहाँ पर question आया हुआ है, उस सारे के सारे question को क्या करते हैं? paraphrase करते हैं. उसको अपने लफ़ों में लिख डालते हैं. किसी और के लफसों में लिखा हुआ और आप क्या करते हैं उसे अपने लफसों में लिख डालते हैं और जब आप उसे अपने लफसों में लिखते हैं तो उसके फॉरण बाद आप क्या करते हैं थीस स्टेटमेंट जब आप थीस स्टेटमेंट में चाहिए इसलिए देखें यह optional है कुछ लिखते हैं कुछ नहीं लिखते हैं मिसाल के तोर पर आपने अपने ऐसे में लिख दिया कि मैं agree भी करूँगा और disagree भी करूँगा तो आप अपने overview में जाकर यह बताते कि पहले मैं agree करूँगा बाद में मैं disagree करूँगा यह अपने further अपने reader को वजाहत दे दी कि भी अगर तुम पहला हिस्सा पढ़ोगे तो उसमें मेरे agreement नजर आएगा और अगर दूसरा हिस्सा पढ़ोगे तो उसमें तुमें क्या है disagreement नजर आएगा उसके बाद जिनाब यह लिखने के बाद आपके paragraph की बारी और आपको paragraph के पर मैंने आपसे इस किया था कि जितने आपके points होते हैं उतने ही paragraph बनाते हैं आपके 4 points हैं आपके 3 points हैं आपके 5 हैं 6 हैं जितने हैं उतने paragraph बनाएंगे जो कि आपका point जो है वो आपकी main idea होता है और उसी point को जब आप further explain करने के लिए जाते हैं तो वही main idea फिर आपकी sporting detail के साथ जुड़के main idea और clarity के साथ सामने आ जाता है तो इधर आप देखे topic sentence यह नि वही main idea आप यहाँ पर position state करते हैं फिर उसको further explain करते हैं example देते हैं और फिर summarize कर देते हैं और साथ ही क्या करते हैं रिएच रेच रिपीनियन यह जो मैंने आपको शुरू में अर्स किया था कि आपने आ आकर में जाकर उसी conclusion को वो जो उपर री फ्रेज किया था पैराफ्रेज किया अउपर जो आपने words में लिखा था उसी बात को बतोर सुबूत आखर में जाकर फिर अपने दूसरे लफ्सों में आप पेश कर देते हैं इस तरह जहां से आपने अब जाकर और अपनी इंतहा को चू लेते हैं और आप इस तरह पनी बात को मुकम्मल कर लेते हैं अब दिर आगे बढ़िए, यह देखिएगा, what does this question demands? Nowhere is many students have the opportunity to study some or all of their courses in a foreign country. What are the advantages and disadvantages of studying abroad? अब यह के demand क्या किया जारे है? ऐसा कि चाहिए? यह किस टाइप का ऐसे है? Advertages and? इसमें यह यह ना, मैं आखर में नदर आ रहे हैं, इसी तरह से यह देखिए, इसमें क्या होता है? Positive and negative perspectives को equally आप इसमें पेश करते हैं, बराबर, तीन वो बताए हैं, तीन यह बताते हैं. Clearly explain why you think something is in a way. और आपने वाज़े तर पर यह बताना होता है, कि इसका यह फाइदा है, और इसका यह नुकसान है, इसके यह यह वाले फवाइद हैं, और इनके यह यह वाले नुकसानात हैं. Positively you make it clear to the fellows, उसके बाद देखें जनाब, अब इसका format क्या है, तो दरह देखते जाएए, इसका format जनाब, वही paraphrase the question, outline your main idea and state your opinion, और यहाँ पर फिर एक advantage बताया, उसकी आगे उसी तरह वजाहत की benefits बताया, उसी advantage के, फिर example दी, फिर उसका result दे दिया, इसी तरह दूसरे में गए, तो फिर वोई disadvantage बताया, या disadvantage, अगर आपने मसलें एक paragraph बना लिया है, और आपके बाद three disadvantages हैं, और three advantages हैं, तो अब यह आपके उपर है, कि आप उसके मजीद, हर-hर advantage का लएदा paragraph बनाते जाए, या एक पूरा बड़ा paragraph बना दें, जिसके अंदर six disadvantages पेश करेंगे, और आप सिर्फ advantages पेश करेंगे, you can do this, example के साथ देखें, यानि जो भी आपका फैरा खत्म होगा, वो result, यानि conclude करेगा, अपनी बात को, एक पैरा शुरू हुआ है, main idea से, main idea से होता हो, जब आप paragraph खत्म होगा, तो वहा conclusion उसका जरूरी है, ताकि वो मुकमल बात हो जाए, और फ दे देते हैं, इसमें आप ये जरूर कह सकते हैं, कि आखर में जाकर आप ये कह दें, कि सारी तहरीर पढ़ने के बाद, सारी तहरीर लिखने के बाद, सारी बात आप तक पहुचाने के बाद, मैं ये समचता हूँ कि इसके नुकसानात इसके फवायत पे भारी हैं, या इसक में जाकर उसे कंगूड कर दिया. उसकी बाइजना, रीदे टेल रटाइप. अबरपुलाइशन इस अमेजर प्रोलम इन मने अर्बन अर्बन संटर्स आर्ण देखिये. अब इसमें जान दे तो यह देखिये. अब इसका देखिये क्या है? इसमें बहुत ज्याद एहतियात से सोचने के जब्लत. इसका मतलब यहरकेज नहीं बाकि जितने आये हैं, उसमें आप बेहतियात ही बरत सकते हैं. लेकिन इसमें आपको हित्यात करना है, because आपने यहाँ पर solution provide करना है, address all parts of the task, जितने parts हैं टास्क हैं, आपने उनको सब को address करना होता है, सब का ख्याल रखना होता है, the first question will refer to the problem or cause, पहली बात क्या होगी, problem होगा, cause होगी, the second question क्या होगा, solution होगा, limit yourself to answering these questions, कोशिश करें इधर आए माईश आए, मत करें, don't speak about the bush, target को देखें आप, यह आपका target है, कि पहले problems बताने, और पिर उनके बाद उनका solution बताने, introduce any further, you don't introduce any further questions or points of your own, otherwise you must stray of a, stray of task, stray of task again beating about the bush, यह आप तास्क से हट जाओगे, और आप जब तास्क से हट जाओगे, तो फिर आपको अंदाजा न आपको क्या problem होगा, और फिर शायद कुछ दिर के बाद आप panic भी कर जाएं, जब आपको लगे कि आप में इतना सारा कैसे मिटा के दोबारा लेको, उसके बाद जिना आप इसका देखिए क्या format है, पहले वाले तो वही area है, आप outline कर गे में इन idea उसको paraphrase कर दिया, फिर आ उसके बाद आखर में जाकर क्या किया, summarize your main idea, आप ने अपने main idea को summarize आपर कर दिया, am I clear my name fellows, अभी तक की गुफ्तु को पे कोई बात जो समझना आई है, ready, are you sure, yes sir, यह देखिए, discussion essays format को देखिए, in today's competitive word, or competitive word, many families find it necessity for both parents to go out to work, while some say the children in these families benefit from the additional income, others feel they lack support because of their parents absence, discuss both sides and give your opinion, it means को दोनों साइट को discuss भी कर में और अपनी अपिनिन भी देनी है, तो ऐसे को क्या देखते है, present two sides of the issue, examine both perspectives, या तो present कर दे, present कर दे दोनों साइट्स को, या फिर दोनों perspectives को equally examine करें, फिर अपना conclusion दे दे, और अपनी opinion तब ही दे, जब क्या है, पूछी गई है, अगर आपसे पूछी ने गई है, तो don't give your opinion, इसका format देखे लिए, तो पहले तो आपने question को क्या करना है, state करना है, दोनों point of view से, ये नहीं कि मैं पहले एक बात कर जाता हूँ, दोनों views तो कि दोनों को discuss करना है, वो बताना है, फिर अपना thesis statement देना है, कि उन दोनों में से आप किसको prefer कर रहे हैं, उसके बद आपने first point of view अपना था, वो यहां जाकर दे दे, to support your view, एक example दे दी, यहां पर आपने क्या किया, second point of view दिया, उसके perspective को discuss किया, उसके reasons बता है, agreement, disagreement की, और उसके वजा कर आपने क्या किया, example दी, to support your view, और जब आप आखर में पहुंचेंगे, तो आप यहां क्या करते दिखाए देंगे Summarize your main ideas and restate your opinion, यहां पर फिर आप सारे ideas को क्या कर लेंगे, एक दफर summarize करके, फिर आप अपनी opinion इसके अपर दे देंगे, am I clear my dear fellows, इसकी type देखे, read in, type इसकी देखे, कि in today's society, success is often measured in terms of wealth and possessions, do you think these are the best measures of success, what makes a successful person, two part answers, यह आपका two part answers, इसमें देखेगा, must answer both questions fully, यहनि यह देखे, यह जो है part, यह do, you think these are the best measures of success, and what makes a successful person, both the parts, तो आप यहां पर क्या करते हैं, दोनों हिस्सों को, fully otherwise you risk getting a low score for task achievement, अगर आप दोनों का ख्याल नहीं रखेंगे, तो आप यकीन उसके उपर बेहतर राही नहीं काइम कर सकेंगे,